हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Competition Community के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। और संग्राम सीरीज अपने अंतिम पड़ाव पर है और इस संग्राम सीरीज का ये अंतिम वीडियो भी होने वाला है। इसके पहले की अगर हम बात करें तो इसके पहले आपको समस्त विषयों के न केवल पाठ्यक्रम बल्कि एक डिटेल्ड एनालिसिस भी प्रोवाइड कराया गया और इसी कड़ी में आपने reasoning के भी डिटेल एनालिसिस को देखा, साथ ही साथ reasoning का आपको एक वीडियो भी प्रोवाइड कराया जा चुका है। और संग्राम सीरीज का ये आपका आखिरी वीडियो होने वाला है जहां पर हम reasoning के बचे हुए टॉपिक से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं विगत वर्षों में उस पर हम लोग विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। यानी कि आप कैसे एक बेहतर आंसर लिख सकते हैं या आपकी राइटिंग स्किल किस तरीके से आप इंप्रूव कर सकते हैं, शब्दों का चयन किस प्रकार से होगा, स्ट्रक्चर की क्या महत्वपूर्ण भूमिका होगी, तो हर एक विषय पर यहां पर हम लोग विस्तृत रूप से चर्चा करने वाले हैं। तो सभी को भाई यहाँ पर क्या करना है, पहली चीज तो डिटेल्ड एनालिसिस वाला जो वीडियो था वो एक बार आप जरूर देख लें और इसके प्रीवियस जो मैंने वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड कराया जहां पर आपके कोडिंग डिकोडिंग एनालॉगी की बात करें, क्लासिफिकेशन की बात करें, तो कुछ आपने टॉपिक्स पर आधारित जो प्रश्न आपके पूछे गए हैं उनका एक मॉडल आंसर क्या हो सकता है, आंसर राइटिंग में आपको शब्दों का चयन किस प्रकार से करना है, स्ट्रक्चर की क्या महत्वपूर्ण भूमिका होने वाली, इन सभी पर मैंने विस्तृत रूप से चर्चा की हुई है। और आज के इस सेशन में मैं बचे हुए टॉपिक्स की बात करूंगा कि आप यहां पर कैसे एक बेहतर आंसर लिख सकते हैं। तो चलिए भाई इसी कड़ी में स्टार्ट करते हैं फटाफट से आज का सेशन और रिमेनिंग टॉपिक्स जो आपके पूछे जा चुके हैं उस पर हम लोग यहाँ पर आंसर राइटिंग कैसे करनी इसके बारे में बात करेंगे। एक और इंपॉर्टेंट बात यह कि हालांकि आप लोगों को ऐसा लग सकता है जरूर कि reasoning का जो वेटेज है वो क्या है भाई, तुलनात्मक रूप से आपको कम देखने को मिलता है जब हम बात करते हैं मुख्य परीक्षा की, लेकिन अगर आप ध्यान दें तो जो प्रीलिम्स में आपने टॉपिक्स को पढ़ रखा है केवल उसी के नॉलेज के आधार पर यहाँ पर आप मुख्य परीक्षा में भी बेहतर अंक प्राप्त कर सकते हैं। तो बिना एडिशनल एफर्ट के जब आपको यहाँ पर पूरे अंक मिल रहे हैं तो बिल्कुल आपको थोड़ा सा बस ध्यान देने की आवश्यकता है, थोड़ा सा शब्दों के चयन, थोड़े से स्ट्रक्चर पर अगर आप फोकस करके चलेंगे तो निश्चित रूप से आप आसानी के साथ हर टॉपिक के किसी भी प्रश्न को आप इजीली बना सकते हैं। क्लियर है भाई? इसके अलावा इसके अलावा मैंने आप लोगों को बताया था कि कैसे एक पर्टिकुलर क्वेश्चन के मल्टीपल आंसर हो सकते हैं, यानी कि मल्टीपल वेज हो सकते हैं किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व करने के, बशर्ते जो आपका तरीका हो वो क्लैरिफाई किया गया हो और स्ट्रक्चर आपका प्रॉपर तरीके से मेंशन किया गया हो, जिसको हम लोगों ने लास्ट सेशन में देखा था। तो इन टॉपिक्स के अंतर्गत आने वाले टॉपिक अगर हम बात करें तो जैसे नंबर एनालॉगी हो गया आपका, नंबर पर बेस्ड क्लासिफिकेशन हो गया, आपने देखा कोडिंग डिकोडिंग हो गया, इसी प्रकार से हम नंबर सीरीज की बात कर सकते हैं, हम अल्फाबेटिकल सीरीज की बात कर सकते हैं, हम बात कर सकते हैं मिसिंग टर्म्स की। और आप अगर प्रीवियस ईयर पेपर का एनालिसिस देख चुके हैं तो निश्चित रूप से आपको इन टॉपिक से पूछे गए प्रश्न भी दिखाई दिए होंगे। क्लियर है भाई? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं रिमेनिंग टॉपिक्स में यहाँ पर क्या कुछ खास रहने वाला है।
तो पहला यहाँ पर जो आपका टॉपिक आज आप देख पा रहे हैं ब्लड रिलेशन। ब्लड रिलेशन के साथ में हम करेंगे शुरुआत। हालांकि दो अंक का ये प्रश्न है। ब्लड रिलेशन की जब मैं बात करता हूं तो यहाँ पर जिस मेथड से आपने पढ़ा हुआ होता है, आप कई बार क्या करते हैं उसी मेथड से स्ट्रक्चर बना देते हैं और उसमें आपको थोड़ा सा और स्पेसिफाई करने की आवश्यकता होती है, क्योंकि सामने वाला जो आपकी कॉपी को चेक कर रहा है, हो सकता है कि जो मॉडल आंसर है वो किसी अलग तरीके से मेंशन किया गया हो, हो सकता है आपने किसी ऐसे तरीके से पढ़ा हो, यानी कि अगर मान लो मैंने कैलेंडर पढ़ा जैसे, अब कैलेंडर के लिए मैंने किसी और कोड का यूज किया, सामने वाले ने किसी और कोड का यूज किया और किसी ने क्या किया भाई उसको बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ बनाया। तो एक ही टॉपिक के एक ही अगर हम प्रश्न की बात करें तो आंसर निकालने की जो विधियां हैं, जो मेथड्स हैं, वो अलग अलग हो सकते हैं। तो इसलिए कोशिश ये करें कि जितना आसान भाषा में आप अपनी बात को समझा सके, जितना आसान आपका स्ट्रक्चर हो, उतना आपके लिए यहाँ पर नंबर बेहतर आपको मिलने की संभावना हो जाती है। ठीक है भाई, तो इसी प्रकार यहाँ पर आपको एक प्रश्न दिखाई दे रहा है। रमेश ने दिनेश से कहा, कल मैं उद्यान में जिस लड़की से मिला था वह मेरे दोस्त की मां के देवर की छोटी लड़की थी। और पूछा क्या गया है भाई, उस लड़की का रमेश के मित्र से मित्र उस लड़की से रमेश के मित्र का रिश्ता ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो उस लड़की से रमेश के मित्र का हमको क्या करना है, रिश्ता ज्ञात करना है। अब यहाँ पर समझिए, यहाँ पर इस आंसर पर आपको बिल्कुल भी फोकस करने की आवश्यकता नहीं है, इस आंसर पर बिल्कुल भी आपको फोकस करने की आवश्यकता नहीं है, ना ही इस स्ट्रक्चर पर। ठीक है, अब समझिए यहाँ पर आपको करना क्या है। ये लाइन तो आप लिखेंगे, उपरोक्त दी गई जानकारी से स्पष्ट है कि लड़की रमेश के मित्र के माता के देवर अर्थात रमेश के मित्र के चाचा की छोटी बेटी यानी रमेश के मित्र की चचेरी बहन है। अब रमेश के मित्र की अगर ये चचेरी बहन है तो रमेश क्या हो जाएगा भाई इसका, रमेश इसका हो जाएगा कजिन। ठीक है, अब नाम के आधार पर अगर हम देखें तो हम प्रायोरिटी यहाँ पर रख सकते हैं कि रमेश अगर एक पुरुष सदस्य है तो ऑब्वियस सी बात है क्या हो जाएगा, चचेरा भाई। रमेश क्या हो जाएगा, चचेरा भाई। और प्रश्न में क्या पूछा है, उस लड़की से रमेश के मित्र का क्या रिश्ता है, तो रमेश क्या हो जाएगा भाई, उसका चचेरा भाई हो जाएगा। तो ये लाइन तो आपको लिखनी ही लिखनी है भाई। इसमें एड ऑन क्या करने करना था आपको, पूछा गया है रमेश के बारे में, तो रमेश क्या हो जाएगा भाई, रमेश उस लड़की का, अब ये क्या है, देवर है, ध्यान देना, एक यहाँ पर टर्म क्या यूज किया गया है, देवर। अब एक टर्म यहाँ पर अगर यूज किया गया है देवर, तो आप अगर इसको स्पेसिफाई करना चाहते हो, देखो इसको अगर स्पेसिफाई करना चाहते हो तो रमेश सिंपली अगर लिखना चाहोगे तो आप लिख सकते हो रमेश उस लड़की का कजिन है, लिख सकते हो। ठीक है, अगर आप स्पेसिफाई करना चाहते हो तो उस लड़की के पिता के बड़े भाई का, ठीक है, उस लड़की के पिता के बड़े भाई का पुत्र है, इस तरीके से आप स्पेसिफाई भी कर सकते हो। फिर उसके बाद अर्थात आप यहाँ पर लिख करके क्या लिख दोगे, कजिन है। ठीक है, अब स्ट्रक्चर में देखिए क्या कुछ स्पेसिफिकेशन आपको चाहिए। तो जब आपने यहाँ पर देखा रमेश का मित्र, तो ये रमेश के मित्र को, मित्र के माता को आप यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहे हो, फिर यहाँ पर आप रिप्रेजेंट कर रहे हो इनके पति को, यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहे हो आप इनके भाई को, और ये क्या है इनकी पुत्री है, पुत्री को रिप्रेजेंट कर रहे हो। और इस प्रकार यहाँ पर देखोगे तो सिंपली आप क्या लिख सकते थे कि रमेश क्या है, कजिन है। तो स्ट्रक्चर बनाने के बाद आप स्पेसिफाई जरूर करें अपने आंसर को, क्योंकि कई बार अलग अलग मेथड हो सकते हैं एक ही पर्टिकुलर रिलेशन के स्ट्रक्चर को ड्रॉ करने के लिए। जैसे कोई प्लस से बनाता है, कोई माइनस से बनाता है, कोई सर्कल से बना रहा है, कोई स्क्वायर से बना रहा है, ठीक है भाई। कोई यहाँ पर मैरिड कपल के रिलेशन को इस प्रकार से दिखा रहा है, कोई मैरिड कपल के रिलेशन को इस प्रकार से दिखा रहा है। तो एक ही टॉपिक के कॉन्सेप्ट की अलग अलग विधियां होती हैं। तो इससे बेहतर यह है कि आप क्या करें भाई, अपने आंसर को स्पेसिफाई जरूर करें। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला यहाँ पर प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है, एक्स वाई का भाई है, समझिए एक्स वाई का भाई है, वाई जेड वाई जेड का जेड की पत्नी है, ठीक है। एक्स वाई का भाई है, वाई जेड की पत्नी है, और यहाँ पर क्या दिया गया भाई, जेड डब्ल्यू का पुत्र है। तो इस तरीके से आपको डेटा दिया गया और क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो मात्र दो अंकों का ये प्रश्न है। अब दो अंकों में कितना ही आप स्ट्रक्चर बनाएंगे और कितना ही आप शब्दों में उसको एक्सप्लेन करेंगे, तो इसकी भी अपनी एक लिमिटेशन है। बहुत ज्यादा आपको यहाँ पर मेंशन करने की जरूरत नहीं है। जैसे हल में आपको लिखा गया यहाँ पर उपरोक्त दी गई जानकारी के आधार पर दिए गए संबंधों को निम्न दर्शाए गए आरेख द्वारा स्पष्ट रूप से प्रस्तुत किया गया है। तो यहाँ पर जैसा कि मैंने कहा शब्दों का चयन, शब्दों का चयन बेहद इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि किस प्रकार से एक प्रॉपर लैंग्वेज में लिखा गया है कि उपरोक्त दी गई जानकारी के आधार पर दिए गए संबंधों को निम्न दर्शाए गए आरेख द्वारा स्पष्ट रूप से प्रस्तुत किया गया है। अब आपको क्या करना है, एक आरेख यहाँ पर मेंशन करना होगा। और जैसा कि मैंने कहा आरेख में भी आप क्या करोगे भाई, आरेख में एडिशनल काम ये करोगे कि ये भाई दर्शा रहा है किसको, ये हो गई इनकी बहन या फिर सिस्टर, यहाँ पर ये हो जाएंगे इनके क्या भाई पति, ये हो जाएंगे इनकी यहाँ पर माता, और ये हो जाएंगे इनके पति, ठीक है। अब क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था कि वी किस प्रकार संबंधित है, किससे, वाई से। वी किस प्रकार संबंधित है वाई से, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं उपरोक्त आरेख से स्पष्ट है कि वी जो है वो वाई का क्या है, ससुर है। ये वाई का पति हो गया, ये पति की माता यानी कि सास, और सास का पति यानी कि क्या हो गया भाई, ससुर हो गया। तो ना केवल शब्द बल्कि आप स्ट्रक्चर को भी यहाँ पर क्या करेंगे, इंक्लूड करेंगे। भले क्वेश्चन आपका दो नंबर का है, लेकिन आप क्या करेंगे, छोटे से स्पेस में एटलीस्ट कोशिश करिए कि आप साफ सुथरा सा एक स्ट्रक्चर जरूर बनाएं, ठीक है भाई। चलिए, दिशा और दूरी लेटेस्ट एग्जाम में ये आपका पूछा गया प्रश्न है, तो इस प्रश्न की भी हम यहाँ पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं भाई। देखो चार अंक का ये प्रश्न था। अब चार अंक के इस प्रश्न में अगर आप देखेंगे तो आपको दो प्रश्न दिखाई देंगे, इसमें दो प्रश्न छिपे हुए दिखाई देंगे। पहला प्रश्न क्या है भाई, पूछा गया है ऋषभ शुरू में चिड़ियाघर का सामना कर रहा था, यानी कि यहाँ पर सामना करने की अगर हम बात करें तो इंग्लिश में आपको दिखाई देगा फेसिंग, ठीक है।
फेसिंग टूवर्ड्स जू, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे तो वह घड़ी की दिशा में 135 डिग्री मुड़ता है। तो अगर वो जू की तरफ देख रहा है और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 135 डिग्री आएगा तो यहाँ से आप देखोगे कि उसका जो फेस है वो किधर हो जाएगा भाई, उसका जो फेस है वो आपको दिखाई देगा टूवर्ड्स बस स्टैंड, ठीक है। तो पहला प्रश्न ये है। दूसरा प्रश्न है तो अब वह कहाँ है, ठीक है। तो 135 डिग्री मुड़ता है तो वह अब कहाँ है, ये आपका एक कंप्लीट क्वेश्चन हो गया, ठीक है, एक कंप्लीट क्वेश्चन। फिर क्या देखने को मिला, फिर वह बगीचे का सामना करने के लिए, यानी कि बगीचे की ओर मुख करने के लिए या बगीचे की ओर देखने के लिए घड़ी की विपरीत दिशा में मुड़ता है। तो बताइए वह किस कोण से मुड़ा, कितने यहाँ पर एंगल से मुड़ा। यहाँ पर हम बात करेंगे तो आपको मेंशन करना है एंगल, ठीक है, कोण, कितने कोण से मुड़ा। अब समझिए, सबसे पहले आपने देखा, मेंशन किया कि अगर वो जू से 135 डिग्री घूमता है, अच्छा ये स्ट्रक्चर आपको क्वेश्चन में दिया गया था, ये स्ट्रक्चर आपको क्वेश्चन में दिया गया था। अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर्स को उठा करके देखेंगे तो ये स्ट्रक्चर आपको बाकायदे पेपर में मिल जाएगा। तो सबसे पहले भाई 135 डिग्री घूमा तो कहाँ देखेगा, वो बस स्टैंड की तरफ देखेगा। तो यहाँ पर प्रश्नानुसार दर्शाए गए चित्र में ऋषभ प्रारंभ में चिड़ियाघर की ओर उन्मुख है, अर्थात पूर्व दिशा की ओर। तत्पश्चात वह 135 डिग्री दक्षिणावर्त, यानी कि क्लॉकवाइज को हम क्या बोलते हैं भाई, दक्षिणावर्त दिशा में घूमता है, अर्थात अब वह बस स्टैंड, और डायरेक्शन भी यहाँ पर मेंशन कर दिया गया भाई, दक्षिण पश्चिम दिशा की ओर उन्मुख है, ठीक है। एक बेहतरीन जो तरीका है आंसर लिखने का, आप इस प्रकार से, यानी कि दो मार्क्स के लिए पहले आपने क्या कर दिया, एक्सप्लेन कर दिया, और फिर हम बात करेंगे अगले प्रश्न की। तो अगले प्रश्न का भी यहाँ पर आप एक्सप्लेनेशन देखेंगे, यानी कि अब क्या करना है भाई, बस स्टैंड से उसको किधर देखना है, तो बस स्टैंड से उसको देखना है कहाँ, बगीचे की ओर, गार्डन की ओर। और गार्डन की ओर जब जाएगा तो ध्यान दो ये भी मेंशन किया गया भाई किस दिशा में, घड़ी की दिशा के विपरीत, घड़ी की दिशा के विपरीत यानी कि वामावर्त दिशा में। तो अगर आप बस स्टैंड से वामावर्त दिशा में जाएंगे तो ये हो जाएगा आपका 90, फिर ये हो जाएगा 90 और फिर ये हो जाएगा 90। यानी कि अगर आप ध्यान देंगे तो कितने डिग्री, उसको 270 डिग्री क्या करना पड़ेगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करना पड़ेगा। किसके लिए, गार्डन की ओर उन्मुख होने के लिए या गार्डन की ओर फेसिंग होने के लिए, गार्डन की ओर देखने के लिए, ठीक है। तो अब इस दूसरे पॉइंट को भी यहाँ पर आप शब्दों में देखेंगे कि किस प्रकार से लिखना है भाई। तो बस स्टैंड से गार्डन की ओर वामावर्त दिशा से ऋषभ को 270 डिग्री क्या करना पड़ेगा भाई, मुड़ना होगा। 270 डिग्री क्या करना पड़ेगा उसको, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करना होगा। क्लियर है? तो स्ट्रक्चर ये आपको दिया गया था, आपको बस क्या करना था, शब्दों में लिखना था, और चाहते तो आप इसी स्ट्रक्चर को मेंशन करने के बाद क्या कर सकते थे भाई, उस पर एंगल वाइज आप रोटेशन वहां पर दिखा सकते थे पहले और दूसरे प्रश्न के लिए।
अगला प्रश्न यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है भाई किससे, पासे से संबंधित। अगला प्रश्न आपको पासे से संबंधित दिखाई दे रहा है। तो देखो पूछा क्या गया है, एक वर्ग के दो अलग अलग दृश्य दिए गए हैं तो तीन के सामने वाले भाग में कौन सा अंक आएगा, यानी कि सिंपली आपको बताना है थ्री का अपोजिट क्या होगा। अब देखो चित्र तो आपको दिया ही गया होगा और आपको बताना है थ्री का ऑपोजिट क्या होगा। तो यहाँ पर समझने वाली बात यह कि पहली चीज तो आपको डाइस का कॉन्सेप्ट क्लियर हो, डाइस का आपको कॉन्सेप्ट क्या होना चाहिए भाई, क्लियर होना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान देंगे, थोड़ा सा इसको मैं जूम कर रहा हूं, चलिए, तो अगर यहाँ पर आप ध्यान देंगे तो इन दोनों पासों में पासा आपका एक ही है, पासा आपका एक ही है और ये क्या है, एक पासे की अलग अलग स्थितियां हैं। ठीक है, ये क्या है, एक पासे की अलग अलग स्थितियां हैं। अब इन स्थितियों में अगर हम बात करें तो एक आपको भाई सतह क्या दिखाई दे रही है, कॉमन दिखाई दे रही है, या एक सतह आपको उभयनिष्ठ दिखाई दे रही है। ठीक है, अब आपको पता है कि उभयनिष्ठ सतह से जब आप क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाओगे, यानी कि अगर हम पोजीशन वन इसको मान लेते हैं और इसको हम क्या मान लेते हैं भाई, पोजीशन टू, एक ही पासे की ये दो अलग अलग स्थितियां हैं, तो पोजीशन वन और टू में कॉमन क्या है, थ्री आपका कॉमन है, और इस थ्री से जब आप क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाओगे तो आपको मिलेगा यहाँ पर दो और यहाँ पर मिलेगा पांच। यहाँ पर तीन से क्लॉकवाइज जाओगे तो यहाँ पर मिलेगा चार और यहाँ पर मिलेगा एक। ठीक है, लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि आपसे तीन का ही विपरीत पूछा है, आपसे तीन का ही विपरीत पूछा है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह समझिए कि जब हम बात करते हैं किसी क्यूब की, तो किसी भी क्यूब में किसी भी क्यूब में जब आप इस तरीके की कोई पोजीशन आप देखते हो तो उसमें जो तीन सतहें आपको दिखाई दे रही होती है, यानी कि जो आपको थ्री सरफेसेस विजिबल हो रही हैं, वो तीनों के तीनों क्या है भाई, वो संलग्न सतहें हैं। वो कैसी सतहें हैं, वो संलग्न सतहें हैं। और किसी भी पासे में अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो दो संलग्न सतहें कभी भी एक दूसरे के विपरीत नहीं हो सकती। ध्यान देना है, दो संलग्न सतहें कभी भी एक दूसरे के विपरीत नहीं हो सकती। इट मीन्स हमको पता है कि तीन का अपोजिट भाई दो नहीं होगा, तीन का अपोजिट पांच नहीं होगा, तीन का अपोजिट चार नहीं होगा और तीन का अपोजिट एक नहीं होगा। ठीक है भाई, तो तीन के विपरीत में ये संख्याएं तो नहीं हो सकती, और इन संख्याओं के विपरीत अगर आपको ज्ञात करना है तो वो भी यहाँ पर निकाला जा चुका है भाई। दो का अपोजिट क्या हो जाएगा चार, और पांच का अपोजिट क्या हो जाएगा एक। दो का अपोजिट चार हो जाएगा और पांच का अपोजिट क्या हो जाएगा भाई, एक हो जाएगा। अब तीन के विपरीत अगर यहाँ पर एक सही आप उत्तर लिखना चाहते हैं, यानी कि आप अगर एक लॉजिकल आंसर लिखना चाहते हैं, तो पहली बात तो ये समझिए कि ये दिया गया पासा कैसा पासा है, एक साधारण पासा है। डायरेक्टली आप इसको देख के ऑब्जर्व कर सकते हैं। और अगर आपने डाइस का सेशन देखा हुआ है तो मैंने वहां पर यह भी मेंशन किया है, ये भी आपको बताया है कि किसी भी पासे की दो अलग अलग स्थितियों को देख के हम इस बात का निर्धारण कभी नहीं कर सकते कि दी गई स्थितियां एक मानक पासे की स्थितियां हैं। लेकिन हाँ, ये हम जरूर बता सकते हैं कि दी गई स्थितियां एक साधारण पासे की स्थितियां हैं। कैसे बता सकते हैं? जब संलग्न सतहों पे आपको योग कितना दिखाई दे जाए भाई, सात दिखाई दे जाए, पांच और दो सात, चार और तीन सात। क्यों? क्योंकि मानक पासे की जो प्रॉपर्टी होती है, मानक पासे में विपरीत सतहों का योग हमेशा क्या होता है, सात होता है। और अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको ये बताया कि दो संलग्न सतहें कभी भी एक दूसरे के विपरीत नहीं हो सकती, यानी कि ये दोनों संलग्न सतहें हैं तो अब विपरीत नहीं होंगी। ठीक है भाई, तो समझने वाली बात यह है कि जब कभी भी आप कॉमन सरफेस यानी कि उभयनिष्ठ सतह के विपरीत सतह निकालेंगे, और स्पेशली तब जब दिया गया पासा आप आइडेंटिफाई कर पा रहे हो इजली कि क्या है भाई, एक साधारण पासा है, तो ध्यान दीजिएगा आप इस बात को मेंशन कर सकते थे कि उभयनिष्ठ सतह के विपरीत वह सतह होगी, ध्यान दीजिएगा उभयनिष्ठ सतह के विपरीत वह सतह होगी जो दी गई स्थितियों के किसी भी सतह पर दर्शाई ना गई हो। यानी कि उभयनिष्ठ सतह क्या है भाई, इसमें तीन है और तीन के विपरीत वह सतह होगी जो दी गई स्थितियों के, यानी कि दो स्थितियां दी गई हैं, इसके किसी भी सतह पर दर्शाई ना गई हो। और वो नंबर हम प्रायोरिटी पर क्या ले सकते हैं भाई, वो नंबर हम प्रायोरिटी पर छह ले सकते हैं। तो संभावित उत्तर यहाँ पर अगर हम बात करें तो छह हो सकता है। अगर छह के बजाय आठ यहाँ पर आपको विकल्प में अगर दे दिया जाएगा तो आप आठ को आंसर मार्क करोगे, बारह दे देगा तो बारह को मार्क करेंगे आंसर, सौ दे देगा तो सौ को मार्क करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर प्रश्न में कभी भी ऐसा नहीं बोला गया है कि एक से लेकर के छह तक की ही संख्याओं को लिया गया है। तो अगर आपने प्रीलिम्स के क्वेश्चंस बनाए हैं तो आप इस शब्द को वहां पर, इस सेंटेंस को वहां पर आप देख पाओगे कि आपको मेंशन किया गया होता है कि वो छह छह एलिमेंट कौन कौन से लेकर के एक डाइस का निर्माण किया गया है, डाइस को फॉर्म किया गया है। क्लियर है भाई? चलिए, तो इस तरीके से आप बेहतर आंसर और लिख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको पासे से एक और प्रश्न दिखाई दे रहा है जहां पर क्या बोला गया भाई, एक घन के सभी फलक विभिन्न रंगों से रंगे गए हैं। अब यहाँ पर देखो इसके पॉसिबिलिटीज क्या क्या हो सकते हैं वो मैं यहाँ पर आपको मेंशन कर दे रहा हूँ। इसकी संभावित और क्या क्या स्ट्रक्चर हो सकते हैं वो मैं मेंशन कर दे रहा हूँ। थोड़ा सा और स्पेस ले लेता हूँ भाई। देखिए, एक तो ये मैंने ड्रॉ किया हुआ है, ठीक है, और इसके क्या संभावित स्ट्रक्चर हो सकते हैं, कलर कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, उसके बारे में बात कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो बोला क्या, लाल फलक काले फलक के सम्मुख है। लाल फलक क्या है, काले फलक के सम्मुख है, मतलब अपोजिट है। तो लाल और काले क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है। तो भाई लिख लो भाई, लाल अपोजिट है किसके, काले के। फिर यहाँ पर आगे आप देखोगे तो हरा फलक लाल और काले फलक के मध्य में है। हरा फलक जो है वो क्या है भाई, लाल और काले फलक के मध्य में है। तो यहाँ पर हमने रख दिया भाई हरे कलर को। फिर क्या बोला है, नीला फलक श्वेत के संलग्न है। नीला और श्वेत क्या है भाई, संलग्न है। सिर्फ यहाँ पर समझा रहा हूं, अलग से समझिएगा। नीला और श्वेत क्या है, दोनों एडजेसेंट सरफेसेस हैं। भूरा फलक नीले के संलग्न है, तो भूरा फलक जो है वो क्या है भाई, नीले के साथ भी क्या है, संलग्न है, ठीक है। लाल फलक सबसे नीचे है। अब लाल फलक सबसे नीचे, ये बात आपको यहाँ पर दे दी गई है। It means यहाँ पर हम क्या रख लेंगे, रेड रख लेंगे। यहाँ पर भी रेड आपका क्या हो गया, फिक्स हो गया। फिर बोला है रेड का अपोजिट क्या है भाई, ब्लैक है। It means यहाँ पर निश्चित रूप से आपको क्या मानना पड़ेगा, यहाँ पर आपको काला फलक मानना पड़ेगा, यानी कि ब्लैक सरफेस माननी पड़ेगी। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि रेड और ब्लैक के बीच में क्या है, ग्रीन। तो जरूरी नहीं है कि ग्रीन को हम यहीं पर रखें, जरूरी नहीं है कि हम ग्रीन को यहीं पर रखें। ग्रीन को आप यहाँ भी रख सकते थे, ग्रीन को आप पीछे भी रख सकते थे, यहाँ भी रख सकते थे और सामने भी रख सकते थे। तो ग्रीन को रखने के लिए आपके पास चार विकल्प हैं, चार में से कहीं पर भी आपको ग्रीन रख लेना है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पर मैंने सामने रखा तो चलो यहाँ पर आपको मैं पीछे में रख करके, यानी कि ग्रीन को अगर मैं पीछे में रख दूं तो कोई समस्या नहीं होगी, किस प्रकार से हम मेंशन कर सकते थे, ठीक है। अब देखो कंडीशन क्या थी, नीला फलक जो है वो क्या है भाई, श्वेत और भूरे के साथ में संलग्न है। तो यहाँ पर हमको क्या मान लेना होगा, नीला मान लेना होगा। और उसके बाद एक तरफ आप श्वेत ले लोगे और एक तरफ क्या ले लोगे, भूरा ले लोगे। एक तरफ आप क्या ले लोगे भाई, श्वेत ले लोगे यानी कि सफेद ले लोगे, और एक तरफ आप क्या ले लोगे, भूरा ले लोगे। तो भी ये स्ट्रक्चर आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। तो भी आपका स्ट्रक्चर क्या है, एकदम सही है। तो जैसे कि मैंने कहा एक पर्टिकुलर क्वेश्चन के मल्टीपल वेज हो सकते हैं। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो प्रश्नानुसार निम्न दिए गए आरेख में घन की अलग अलग सतहों पर रंगों को दर्शाया गया है, यानी कि स्ट्रक्चर आपको बनाना है, ये कलर कॉम्बिनेशन आपको बनाना है। और उसके बाद फाइनली स्ट्रक्चर के बाद आप यहाँ पर बस एक लाइन में मेंशन कर देंगे, उपरोक्त आरेख से स्पष्ट है कि भूरे रंग के सम्मुख सतह पर श्वेत रंग है। भूरे रंग के सम्मुख सतह पर क्या है भाई, श्वेत रंग है, ठीक है। भूरे रंग के सम्मुख सतह पर क्या होगा, श्वेत रंग होगा। जो मैंने स्ट्रक्चर बनाया था वहां पर भी आपको दिखाई देगा और जो स्ट्रक्चर ये आप सामने देख पा रहे हैं यहाँ पर भी आपको दिखाई देगा। क्योंकि भाई क्या था, नीला जो सरफेस था वो भूरे और श्वेत के साथ में एडजेसेंट था, ठीक है। भूरे और श्वेत के साथ में क्या था भाई, एडजेसेंट था। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है भाई, किससे, घड़ी से। अगला प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर घड़ी यानी कि क्लॉक टॉपिक से यहाँ पर आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। अब समझिए कि इसके आंसर को आप कैसे बेहतर तरीके से लिख सकते हैं। तो क्या बोला जा रहा है, महाराजा गेट को प्रत्येक घंटे, महाराजा गेट को प्रत्येक घंटे एक रेलगाड़ी पार करती है, ठीक है। एक रेलगाड़ी अभी 10 मिनट पहले महाराजा गेट को पार की है और अगली रेलगाड़ी उसको कब पार करेगी, 10:40 पर पार करेगी। तो एक घंटे में, हर एक घंटे में क्या करती है भाई, रेलगाड़ी जाती है और अगली रेलगाड़ी कब जाएगी, 10:40 पर। और एक रेलगाड़ी ने उसको क्या किया, अभी 10 मिनट पहले पार किया है। तो यानी कि अभी से 10 मिनट यानी कि पहले की जब हम बात करेंगे तो अभी से करंट टाइम से लेकर के 10:40 तक का जो समय होगा वो 50 मिनट के बराबर होगा कि नहीं होगा, ये बताओ भाई। तो वही बात यहाँ पर क्या लिखा गया, मेंशन किया गया, प्रश्नानुसार प्रत्येक घंटे एक रेलगाड़ी महाराजा गेट से पार करती है और 10 मिनट पहले एक रेलगाड़ी पार की है तथा अगली रेलगाड़ी 10:40 पर पार करेगी। अर्थात इस दिए गए स्टेटमेंट का मतलब क्या है, दस मिनट पहले का समय ले लो तथा दस चालीस के बीच का समय अंतराल एक घंटे का होगा, या आप ये कह सकते थे दस चालीस से अगर हम पचास मिनट घटाएंगे तो अभी का समय हमको मिल जाएगा। ठीक है, दस चालीस से पचास मिनट घटाएंगे तो अभी का हमको समय मिल जाएगा। तो वहां पर मेंशन किया गया है अर्थात दस चालीस माइनस फिफ्टी इक्वल्स टू वर्तमान समय, ये वर्तमान समय होगा। और अतः यहाँ पर क्या लिखा है भाई, वर्तमान समय कितना है, नौ बजकर पचास मिनट। वर्तमान समय कितना है, नौ बजकर पचास मिनट, जो कि आपसे क्या किया था भाई, पूछा गया था। तो अभी समय क्या है ये आपसे पूछा गया था, तो आप इजीली निकाल सकते थे। और दो नंबर का ये क्वेश्चन है, तो चाहो तो आप इसको सेंटेंसेस में लिखने के बजाय सीधे क्या कर सकते हैं, स्टेप वाइज नंबर के फॉर्म में ही इसको हल कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जैसे आपको सिंपली यहाँ पर अगर हम बात करें तो आपको लिख देना था भाई दस चालीस माइनस पचास मिनट बराबर वर्तमान समय। तो इस तरीके से भी आप इस क्वेश्चन को हल कर सकते थे, कोई विशेष यहाँ पर समस्या की बात नहीं थी। ठीक है, चलो अगला प्रश्न देखो क्लॉक से जो आपको देखने को मिल रहा है, एक घड़ी द्वारा सात बजकर पंद्रह मिनट दर्शाया जा रहा है, तो यह समय दर, दर्पण में कितना दर्शाया जाएगा, और ये दो नंबर का आपका प्रश्न है। ठीक है, अगर यही प्रश्न आपके मान लेते हैं कि आठ नंबर में पूछा जाता तो कुछ नहीं, आप प्रॉपर वहां पर एक क्लॉक बना सकते थे, वहां पर आप वाटर इमेज और मिरर इमेज के कॉन्सेप्ट को यूज कर सकते थे, बट यहाँ पर आपको इसकी आवश्यकता नहीं। सिंपली अगर हम बात करें तो दर्पण प्रतिबिंब में समय ज्ञात करने के लिए हमको क्या करना होता है, ग्यारह साठ से दिए गए समय को घटाना होता है, और जल प्रतिबिंब में समय ज्ञात करने के लिए हमको क्या करना होता है, अट्ठारह तीस से समय को घटाना होता है। ठीक है, तो सिंपली, अच्छा हाँ, अब मन में सवाल ये आया होगा कि सर मान लो अगर दिया होता नंबर हमको बढ़ा करके तो हम क्लॉक कैसे बनाते और कैसे दर्शाते। तो ध्यान रखो, जब कभी एक बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है, जब कभी भी वाटर इमेज या मिरर इमेज पर आधारित क्वेश्चन क्लॉक में आपको देखने को मिलेगा, जब कभी भी वाटर इमेज या मिरर इमेज में आपको क्लॉक पर आधारित क्वेश्चन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर जो घड़ी होती है वो घड़ी कभी नंबर वाली घड़ी नहीं होती है। ठीक है, वो घड़ी जो है वो आपकी कभी नंबर वाली घड़ी नहीं होती है, वो केवल आपके डॉट वाली घड़ी होती है। इस बात का विशेष आपको ध्यान रखना है। और समय दिया है अगर सात बजकर पंद्रह मिनट, तो इसको अगर आप मेंशन करते तो भाई मिनट वाली सुई कहाँ होती, मिनट वाली सुई तो आपकी एग्जैक्टली यहाँ पर देखने को मिलती। ठीक है, और सात बजकर पंद्रह मिनट की जब बात किया तो सात से ये वाली जो सुई है ये लगभग लगभग आपके साढ़े सात डिग्री अगर हम बात करें तो कहाँ होगी भाई, लगभग लगभग साढ़े सात डिग्री ये आपकी घंटे वाली जो सुई है वो आगे होगी। ठीक है, ये साढ़े सात डिग्री क्या होगी, इससे आगे होगी। क्लियर है? तो इस प्रकार से आप मेंशन कर सकते थे। अब देखो जो ईस्ट वाली डायरेक्शन है वो आपको कहाँ दिखाई देगी, वेस्ट में दिखाई देगी। ईस्ट वाली जो डायरेक्शन है वो वेस्ट में दिखाई देगी। और ये एक इसके डिवीजन से देखोगे कितना साढ़े सात डिग्री आगे है, तो ये इसके एक डिवीजन से साढ़े सात डिग्री आपको पीछे देखने को मिलेगी। ठीक है, तो आप बाकायदे स्ट्रक्चर से भी मेंशन कर सकते थे, कोई समस्या की बात नहीं। और एक बेहतर चीज ये होगी कि आप वहां पर संख्या वाली घड़ी का उपयोग नहीं करेंगे, क्योंकि आपको पता है कि जब हम मिरर इमेज या वाटर इमेज की बात करेंगे तो हम जिस घड़ी की बात कर रहे होते हैं वो बेसिकली आपके नंबर वाली घड़ी नहीं होती है। क्योंकि अगर नंबर वाली घड़ी लेकर के आप जाओगे तो नंबर वाली घड़ी में क्या हो जाएगा भाई, इधर भी आपको एक ही दिखाई देगा, यहाँ पर आपको क्या दिखाई देगा, यहाँ पर आपको दो दिखाई देगा, यहाँ पर आपको तीन दिखाई देगा, ठीक है, यहाँ पर आपको क्या दिखाई देगा, चार दिखाई देगा। अब सुई तो उसी नंबर पर रहने वाली है ना, सुई तो कहीं नहीं जा रही है, ठीक है। तो मिरर इमेज और वाटर इमेज के कॉन्सेप्ट में हम जिस घड़ी का यूज करते हैं वो भाई कौन सी सुई होती है, वो केवल डॉट वाली सुई होती है। तो सिंपली सात पंद्रह को आपने ग्यारह साठ से घटाया तो बच्चा कितना भाई, चार बजकर यहाँ पर पैंतालीस मिनट, ठीक है, चार बजकर पैंतालीस मिनट। चलिए, अतः दर्पण प्रतिबिंब में समय चार बजकर पैंतालीस मिनट होगा। अब कैलेंडर के प्रश्न की हम बात कर लेते हैं भाई। कैलेंडर से यहाँ पर देखो क्या प्रश्न पूछा गया, इसके ऊपर हम लोग यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं। तो क्या पूछा गया, राजेंद्र 21 अक्टूबर को पैदा हुआ था, वह अमृत से 9 दिन छोटा है। अगर राजेंद्र अमृत से 9 दिन छोटा है, यानी कि अमृत इससे 9 दिन पहले पैदा हुआ होगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। यानी कि ये जो समय है 21 अक्टूबर, ये क्या है, 9 दिन बाद का समय है, तो इससे 9 दिन पीछे चले जाओगे तो आपको समय मिल जाएगा भाई कौन सा, 21 माइनस नौ, यानी कि आपको मिल जाएगा 12 अक्टूबर, ठीक है। महात्मा का गांधी का जन्मदिन इस वर्ष रविवार को है, अमृत अपना जन्मदिन किस दिन मनाएगा, ठीक है। राजेंद्र इक्कीस अक्टूबर को पैदा हुआ, वह अमृत से नौ दिन छोटा है, तो आपको बताना किसका है, अमृत का जन्मदिन बताना है। तो समझिए दो अक्टूबर को अगर क्या था, रविवार था, तो अगला रविवार कब पड़ेगा, नौ अक्टूबर को पड़ेगा। अगला रविवार कब पड़ेगा, सोलह को पड़ेगा। अगला कब पड़ेगा भाई, तेईस को पड़ेगा। और अगला कब पड़ेगा, तीस तारीख को पड़ेगा। यानी कि उस महीने में ये आपको रविवार बनते हुए दिखाई देंगे। अब 21 अक्टूबर को कौन पैदा हुआ है, राजेंद्र, और अमृत से 9 दिन छोटा है, तो अमृत का जो जन्मदिन है भाई, अमृत का जन्मदिन क्या होगा, इससे 9 दिन पहले, यानी कि 12 अक्टूबर को होगा। तो यहाँ पर आप क्या देख पाओगे कि अमृत का जो जन्मदिन है वो क्या होगा, 12 अक्टूबर को होगा। और 2 अक्टूबर को अगर भाई रविवार है तो अगला रविवार 9 अक्टूबर को, और 9 अक्टूबर को रविवार तो 10 अक्टूबर को सोमवार, 11 अक्टूबर को मंगलवार और 12 अक्टूबर को क्या हो जाएगा, बुधवार हो जाएगा। तो यहाँ पर सिंपली आप लिख सकते थे अतः इस वर्ष अमृत अपना जन्मदिन क्या करेगा भाई, 12 अक्टूबर को मनाएगा। अतः अमृत अपना जन्मदिन इस वर्ष क्या करेगा, 12 अक्टूबर को मनाएगा। क्लियर है भाई बात। चलो बात कर लेते हैं श्रृंखला की, बात कर लेते हैं श्रृंखला की यानी कि सीरीज की, ठीक है।
अब आप यहाँ पर एक फिगर सीरीज देख पा रहे हो, फिगर सीरीज पर आधारित आप प्रश्न देख पा रहे हो और आपको बताना है कि अगला यहाँ पर जो स्ट्रक्चर है वो किस प्रकार से बनेगा। तो इसमें क्लियरली आपको पहले तो इसके पैटर्न को समझना है। तो पैटर्न में अगर आप ध्यान दोगे तो पहले स्टेप में क्या किया गया, आधा है ना, ऊपर वाले हिस्से का आधा जो हिस्सा है वो क्या कर दिया गया भाई, रिमूव कर दिया गया है। ठीक है, दूसरे स्टेप में अगर आप देखोगे तो सिंपली ये पूरा का पूरा हिस्सा ही क्या कर दिया गया भाई, पूरा का पूरा हिस्सा ही यहाँ पर रिमूव कर दिया गया है। तो आपका सिंपली ये बचेगा डेढ़ पार्ट। अगले स्टेप में फिर से आधे हिस्से को हटाया गया है, तो आप देख रहे हो कि भाई एक बार आधा हिस्सा रिमूव किया जा रहा है, फिर एक बार पूरा एक हिस्सा रिमूव किया जा रहा है, अगली बार फिर से आधा हिस्सा रिमूव किया जा रहा है। तो नेक्स्ट टाइम क्या किया जाएगा, पूरा एक हिस्सा रिमूव किया जाएगा। तो यहाँ पर आपने हटाया भाई वन बाई टू, यहाँ पर आपने हटाया एक हिस्सा, यहाँ पर आपने हटाया वन बाई टू, तो अगली बार हटाओगे एक हिस्सा, यानी कि पूरा का पूरा गायब हो जाएगा और आपका जो फाइनल आंसर बनेगा वो दी गई आकृति बनेगी। ठीक है, तो मेंशन कैसे किया गया है, दी गई आकृति श्रृंखला में पहले चरण में, पहले चरण में क्या किया गया है, ऊपरी आयत के आधे हिस्से को हटाया गया है। ठीक है, ऊपरी हिस्से को, इसके उपरांत एक हिस्से को, तत्पश्चात पुनः आधे हिस्से को तथा अब एक हिस्से को हटाने पर निम्न दर्शाई गई आकृति प्राप्त होगी। क्लियर है भाई? तो एक तो आपने पैटर्न को समझा, दूसरा आपने उसके शब्दों को लिख दिया, उस पैटर्न को आप, आपने क्या किया भाई, शब्दों में बेहतर तरीके से लिख दिया। तो चलो कुछ और भी प्रश्न है यहाँ पर, इसको भी देख लेते हैं भाई। आकृति श्रृंखला पर आधारित कुछ और भी प्रश्न है। तो ये दूसरा प्रश्न आप देख पा रहे हो भाई, पहले सर्कल था, उसके बाहर लाइन थी, अगले स्टेप में सर्कल के अंदर लाइन आ गई। यहाँ पर आपका रेक्टेंगल है, उसके बाहर लाइन है, अगले स्टेप में क्या हो जाएगा, रेक्टेंगल के अंदर लाइन आ जाएगी। दी गई आकृति श्रृंखला में पहले चरण में बाहरी संरचना आंतरिक आकृति के अंदर दर्शाई गई है, इसी प्रकार अगले चरण के लिए निम्न दर्शाई गई आकृति के समान होगी। तो ये भाई आपके शब्दों का चयन है, जहां पर आप इस प्रकार के शब्दों के इस्तेमाल करके एक बेहतर आप आंसर लिख सकते हैं। ठीक है, चलो यहाँ पर एक और आपका सीरीज का क्वेश्चन है, इसको भी हम लोग सॉल्व करेंगे, जो कि आज के सेशन का क्या है भाई, अंतिम प्रश्न है। आज के सेशन का ये अंतिम प्रश्न है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि क्या किया गया है, स्टेप वाइज लिफाफे को क्रमशः खोला तथा बंद किया जा रहा है, अतः उत्तर आकृति निम्न दर्शाई गई आकृति के समान होगी। तो पहले स्टेप में ये बंद लिफाफा था, फिर इसका एक भाग खोला, फिर हमने दूसरा भाग खोला, फिर अगले स्टेप में एक भाग बंद किया और अगले स्टेप में एक और भाग बंद करेंगे तो इसी के जैसी हमको आकृति दिखाई देगी। तो भैया अपने आंसर राइटिंग में क्या करना है आपको, स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर और साथ ही साथ जो शब्दों का चयन है उसको आपको क्या करना है, यूज करना है। और जितना आपने बेसिक पढ़ा है, जितना आपने बेसिक पढ़ा है प्रीलिम्स के लिए, उसी आप कॉन्सेप्ट का, उसी नॉलेज का यूज करके एक बेहतर आंसर राइटिंग कर सकते हैं। इसमें आपको किसी प्रकार की कोई भी समस्या नहीं होने वाली, बशर्ते आप प्रैक्टिस करते रहें, आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। क्लियर है भाई?
तो चलिए, आप सभी को आगामी परीक्षा के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी आगामी परीक्षा में बेहतर करें और कहीं ना कहीं अपने जो सुनहरे एक भविष्य का सपना है उसकी ओर अग्रसर हों, उसको आप पूरा करें। तो आप सभी विद्यार्थियों के लिए यही शुभकामना और इसी शुभकामना के साथ लेंगे आप सभी से विदा और मिलते हैं आने वाले इसी प्रकार के और भी अमेजिंग और इंटरेस्टिंग या हम बात कर सकें छात्र हित में आयोजित नए कार्यक्रम के तहत। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं हम लोग आने वाले आगामी सेशन में या आने वाले आगामी नए प्रोग्राम में। Thank you, धन्यवाद।